हे गाइस, मैं हूँ सीरत और आप सबका स्वागत है सीरत फ्लेवर में फिर से एक बार। आज जो मैं आपके लिए रेसिपी लेके आई हूँ वो है विंटर स्पेशल रेसिपी गाजर का हलवा, जो कि सबको बहुत पसंद होता है और ये मैं बहुत ही इजी स्टेप से बनाऊँगी। तो चलिए देखते हैं कैसे बनता है। यहाँ पे मैंने कढ़ाई ली है, इसमें बड़े चार चम्मच में घी के डालूँगी, चार से पाँच चम्मच, यानी कि आप फिफ्टी ग्राम्स भी ले सकते हैं। और यहाँ मैं दो किलो गाजर बना रही हूँ, तो मैंने दो किलो गाजर को अच्छे से धो के ग्रेट कर लिया है और इसे हम अब घी में डाल देंगे और इसे मैं थोड़ी देर के लिए सौते करूँगी। थोड़ी सी मतलब हमें पकानी है इसको घी में ही गाजर को। तो इसको मैं थोड़ी देर एक मिनट के लिए पहले ढक के रख दूँगी और इसे अच्छे से हम घी में मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर मैं एक मिनट के लिए गाजर को ढक के रख दूँगी। अब एक मिनट हो गया है और देखिए अब ये अच्छे से पक चुकी है। इसे मैं एक दो मिनट और चलाऊँगी और अब इस टाइम इस टाइम हम इसमें दूध डालेंगे और यहाँ पर मैं दो किलो गाजर में मैं एटलीस्ट एक किलो से थोड़ा सा ऊपर दूध यूज़ कर रही हूँ और इसमें मैं जो दूध के ऊपर मलाई थी मैंने वो भी डाल दी है। इसमें मैं khoya बिल्कुल नहीं डाल रही हूँ। ये मलाई और दूध से पूरा का पूरा मैं हलवा बनाऊँगी और ये बहुत ही टेस्टी बनता है। और इसे हम दूध में ही बहुत देर तक कढ़ाएँगे। मीडियम फ्लेम में पहले मैं इसे रखूँगी थोड़ी देर, जब बबल्स आएँगे तो मैं इसे सिम गैस में अच्छे से कढ़ाती रहूँगी। हमें हलवे को बीच बीच में अच्छे से चलाते रहना है। इसे ये नहीं कि हमने बिल्कुल ही सिम में छोड़ दिया है, बीच बीच में आके थोड़ा थोड़ा हमें देर तक चलाना है इसे। और जब इसका दूध बहुत कम हो जाएगा, देखिए इस टाइम मैं, मुझे बनाते हुए एटलीस्ट थर्टी मिनट्स मैंने इसको सिम में रखा है और थर्टी मिनट्स में पूरा का पूरा दूध सोख लिया है गाजर ने। और इस इस टाइम हम इसमें चीनी डालेंगे। तो चीनी मैं इसमें 300 ग्राम्स डाल रही हूँ। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, कईयों को ज़्यादा मीठा पसंद होता है, कईयों को कम। तो इसमें मैं 300 ग्राम डाल रही हूँ दो किलो गाजर में, तो आप उसी हिसाब से आप देख लीजिएगा कि आपको कितनी चाहिए। और इसमें मैंने चीनी जब डाल दी है तो देखिए चीनी ने अपना पानी छोड़ दिया है। तो हमें इसका पूरा पानी सुखाना है, मीडियम फ्लेम में हम इसे चलाते रहना है। और यहाँ पे काफ़ी इसका पानी सूख गया है गाजर का, और चीनी जो हमने डाली थी उसका पूरा पानी सूख गया है। तो अब इस टाइम मैं इसमें Dry fruits डालूँगी। Dry fruits आप अपनी मर्ज़ी से डाल सकते हैं, आप गोला भी डाल सकते हैं इसमें बड़ा बड़ा काट के, तो वो भी डाल सकते हैं। मैंने Dry fruits इसमें किशमिश, काजू, बादाम ये सब डाले हैं और आप इसको इसमें मिक्स करिए और इसको हम थोड़ी देर तक और पकाएंगे ताकि थोड़ा और जितनी भी थोड़ी सी कसर है वो पानी की, वो भी एकदम से पूरा ड्राई हो जाए हलवा। तो यहाँ पे हलवा बनके एकदम रेडी है, ये बिल्कुल ड्राई हो चुका है यहाँ पर। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो, विंटर्स आ रहे हैं, वैसे भी गाजर का हलवा तो सभी को बहुत ही पसंद होता है, तो आप भी ये रेसिपी देख के ज़रूर ट्राई करिए। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।